नमस्कार किसान भाइयों, Malwa Kisan चैनल में आपका स्वागत है। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि आप मिनी स्प्रिंकलर की सहायता से बारिश जैसा माहौल अपने खेतों के अंदर बनाना चाहते हैं और आप मिनी स्प्रिंकलर का सेट खरीदना चाहते हैं तो मिनी स्प्रिंकलर का सेट के अंदर कौन-कौन सी वस्तुओं को आपको खरीदना होगा, संपूर्ण जानकारी को मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। किसान भाइयों, आपसे एक अनुरोध रहेगा कि यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक जरूर शेयर कीजिए जो इस तरीके की जानकारी प्राप्त करना चाहता है या मिनी स्प्रिंकलर का सेट खरीदना चाहता है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। तो चलिए हम इस वीडियो को पूरा डिटेल से समझते हैं। तो किसान भाइयों, आप देख सकते हैं खेत के अंदर हमने अभी मिनी स्प्रिंकलर लगा रखा है। तो मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि मिनी स्प्रिंकलर जो होता है वो इस तरीके का होता है। तो आपका इस तरीके का एक लोहे की राड होती है वो ख़रीदना होगा। उसके अलावा इस तरीके का एक मिनी स्प्रिंकलर जो छोटा फुहारा होता है, इसे छोटे फुहारे के नाम से भी जाना जाता है, तो ये ख़रीदना होगा। और इसके साथ में एक, एक मीटर इतनी लंबी नली होती है, तो ये ख़रीदना होगा। ये आप जो पूरा सेट जो देख रहे हैं, ये वाला सेट आपको एक सौ बीस रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये के आसपास तक, ये सिर्फ इस वाले एक सेट की बात कर रहा हूँ, ये सिर्फ एक इसमें इस मिनी स्प्रिंकलर आएगा, लोहे की राड आएगी और अपनी एक नली आएगी एक मीटर। तो ये एक सौ बीस रुपये से लेकर एक सौ पचास रुपये की रेंज में आपको मिल जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना होगा कि इस तरीके की एक बत्तीस एम एम की नली आती है, इस नली को ख़रीदना होगा। ये नली 200 मीटर का एक बंडल होता है और एक मीटर की जो रेंज होती है वो चौबीस रुपये से लेकर चालीस रुपये तक की रेंज तक आता है। जो आपको उचित लगे उस रेंज तक की आप मीटर के हिसाब से नली खरीद सकते हो। इसके अलावा आपको क्या करना होगा कि एक वाल्व खरीदना होगा। वाल्व किसान भाई आपको इसलिए ख़रीदना होता है कि आप जितने भी क्षेत्र में खेत के अंदर मिनी स्प्रिंकलर लगाओगे तो आपको क्या करना है कि जिस क्षेत्र में या जिस जगह पर आपको पानी नहीं देना है तो इस तरीके का जो वाल्व होता है उस वाल्व की सहायता से आप बंद चालू करके उस नली को पानी से बंद कर सकते हो। यानी कि इस नली को बंद करना है तो आपको वाल्व को बंद कर देना है, तो इस नली में पानी जाना बंद हो जाएगा। तो आपको वाल्व कितनी आवश्यकता होगी, जितने आप नलियाँ के टुकड़े करोगे उतने आपको वाल्व लगाने होंगे। उसके अलावा वाल्व के साथ में आपको एक आफ्टर ख़रीदना होता है। आफ्टर जो होता है ये इस तरीके का होता है, ये दोनों पाइप के बीच में लगता है। इस तरीके का ये आफ्टर देख सकते हैं। ये आफ्टर जो होता है, अगर आप आफ्टर नहीं खरीदना चाहते तो आपको क्या करना होगा कि पाइप के यहाँ पर छेद करना होगा और इस तरीके का जो नोजल आता है जो जिसमें अपने को वाल्व को लगाना होता है तो वो छेद करके आपको लगाना होगा। लेकिन किसान भाइयों, यदि आप आपके पाइप को सुरक्षित रखना चाहते हैं और छेद नहीं करना चाहते हैं तो आपको इस तरीके का एक आफ्टर आता है, इस आफ्टर को ख़रीदना होगा। ये आफ्टर जो है ये पूरा वाला सेट है जिसमें आपको वाल्व भी आ जाएगा, आफ्टर का पूरा सेट आ जाएगा। ये करीब करीब दो सौ पचास रुपये से लेके तीन सौ पचास रुपये तक की रेंज में आता है। आपको जिस रेंज का उचित लगे उस रेंज को आप खरीद सकते हो। तो आपको क्या करना होगा कि इस आफ्टर को खरीद लेना है। अगर नहीं खरीदना चाहते हो तो आपको पाइप का छेद करना होंगे। और आपको क्या करना है कि स्प्रिंकलर की जो लंबाई लेंथ जो रखनी है वो किस तरह से सेट करना है वो भी मैं आपको उसको जानकारी पूरी बता देता हूँ कि आपको क्या करना है कि जो आप आफ्टर में जो नली का पहला वाला मुंह लगाओगे, यानी कि जो आफ्टर के अंदर नली लगाओगे वाल्व के वहाँ पर, तो आपको क्या करना है यहाँ से लेकर जो पहला मिनी स्प्रिंकलर यानी कि जो पहला मिनी फुहारा जो है यहाँ पर आपको छेद करना होगा। आपको यहाँ पर क्या करना होगा, एक छेद करना होगा, जिसमें छेद की सहायता से क्या होगा कि इसके अंदर इस ये जो नली है इसको अंदर लगा देते हैं। ये जो आप देख रहे हैं इसको, ये जो एक मीटर वाली नली होती है, छेद करके इस तरीके का एक आता है ढक्कन, उसके अंदर लगाकर इस नली को सेट करना है। तो आप जो पहला छेद करोगे वो आपको क्या करना है, पंद्रह फीट की दूरी पर लगाना है। इसके बाद जो ये फुहारा है इस मिनी स्प्रिंकलर से लेकर वो वाला जो आप देख रहे हैं वो मिनी स्प्रिंकलर है, उन दोनों के बीच में आपको 26 फीट से लेकर चालीस चालीस सॉरी छब्बीस फीट से लेकर 30 फीट के बीच की दूरी रखना है। मैं आपको एक बार और बता देता हूँ, ये जो हमने नली आफ्टर आफ्टर के वहाँ से पहला फुहारा लगाया, इसके बाद आपको क्या करना है कि 26 फीट से लेकर 30 फीट की दूरी पर आपको क्या करना है कि दूसरा छेद करके अपने को फिर दूसरा मिनी स्प्रिंकलर लगाना है। तो आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है कि हमेशा जो आप दूरियां बनाओगे, इसके बाद जितनी भी लेंथ बनाओगे, जितने भी आप फुहारे लगाओगे, तो आपको 26 फीट से 30 फीट के बीच की दूरी रखना है। लेकिन पहले वाला जो आपने फुहारा सेट किया है उसके लिए आपको 15 फीट की दूरी रखना है। और मैं आपको बता देता हूँ 15 फीट की दूरी इसलिए रखते हैं कि जो अपना ये वाला जो पाइप वाले जो होते हैं, इसका क्या होता है कि कनेक्शन से क्या वो पूरा कनेक्ट हो जाता है, वो वहाँ तक अपन जिस नली को बंद करना रहता है तो बंद चालू कर सकते हैं। लेकिन आप इसके पास में लगाओगे तो क्या होगा कि ज़मीन गीली रहती है तो आप पास नहीं आ पाओगे। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको नली के उस सिरे पर एक लास्ट जो कोना होता है वहाँ पर बंद ढक्कन लगाना रहता है। बंद ढक्कन आपको ख़रीदना होगा जो वहाँ पर मार्केट में मिल जाएगा। इस तरीके से मिनी स्प्रिंकलर का पूरा सेट होता है। मैं आपको एक बार और डिटेल से बता देता हूँ कि आपको मिनी स्प्रिंकलर सेट करना है तो जो आप आफ्टर लगाओगे, वाल्व लगाओगे, वाल्व से पहला जो आपको मिनी स्प्रिंकलर लगाना है वो पंद्रह फीट की दूरी पर लगाना है। इसके बाद दो फुहारे के बीच में 26 फीट से लेकर 30 फीट के बीच की दूरी सेट करना है। इसके अलावा यहाँ ये वाला जो नली है और इस नली के बीच में भी लगभग आपको 26 से 30 फीट की दूरी कवर करना है, ताकि क्या ये वाला फुहारा भी घूमेगा और वो वाला भी घूमेगा, तो पूरा एक जैसा राउंड में घूमेगा, तो दो चारों तरफ एक जैसा पानी गिरेगा, तो बारिश जैसा माहौल बनता जाएगा। तो आपको इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना है और करीब करीब आपको जो नलियों की लंबाई रखना है जो एक नली की लंबाई रखोगे, करीब आपको 50 मीटर इतनी लंबी को नली कट करना है, यानी कि चार दो सौ मीटर की जो नली का बंडल आता है तो आपको उसके चार टुकड़े करना है। हम इसलिए 50 मीटर की लंबी दूरी इसलिए बता रहे हैं कि क्या होता है कि जो अपन फुहारे की सहायता से नली के द्वारा पानी जाता है तो लास्ट वाला जो सिरा होता है वहाँ पर क्या होता है कि पानी कम पहुँचता है, तो स्प्रिंकलर उस स्पीड से नहीं चल पाता है, जबकि पास वाले स्पीड से चलते हैं। लेकिन अगर आप 50 मीटर की दूरी बना के रखोगे नली की तो बहुत अच्छी तरीके से काम करेगा। तो आपको इन चीज़ों का बहुत ही ध्यान रखना है। यदि आप मिनी स्प्रिंकलर का सेट पूरा ख़रीदना चाहते हो तो आप दुकान वाले से जाके बात कर सकते हो और दुकान वाला आपको पच्चीस हज़ार की रेंज में लगभग दो बीघे का आपको मिनी स्प्रिंकलर का सेट मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, मैंने आपको इस वीडियो में जो जानकारी दी है बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गई होगी। किसान भाइयों, मैं आपको बता देता हूँ कि हमने अभी इस खेत के अंदर बिल्कुल भी पानी नहीं दिया, सिर्फ मिनी स्प्रिंकलर की सहायता से ही हमने पानी दिया है, क्याली में पानी हमने नहीं दिया है। और अभी हमने ये अश्वगंधा की फसल लगाई है, आप देख सकते हैं कितनी अच्छे तरीके से इनका जर्मिनेशन हुआ है पूरे खेत के अंदर, आप देख सकते हैं। तो आप मिनी स्प्रिंकलर से अगर ये करना चाहोगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। तो किसान भाइयों, मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने जो आपको जानकारी दी है मिनी स्प्रिंकलर के बारे में, संपूर्ण जानकारी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। आपसे एक बार और निवेदन है कि यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने सभी किसान भाइयों तक ज़रूर शेयर कीजिए। और किसान भाइयों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।